अपना नाम अपना टीचर का नाम निकलेंगे आज हम लोग पढ़ेंगे अकबरी लोटे के बारे में ठीक है तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं तो देखें यह लिकासा बिल्वासी जी को धन्यवाद देते हुए बैट गया और लाला जहावलाल की ओ इशारा करके बोले आ अंग्रेस को ठीक है और बिल्वासी जी जो है वो लाला जहावलाल के दोस्त है ठीक है जैसा कि अपने पिछली वरक्षीट में जाना था अब देखें बिल्वासी जी बिल्कुल मुकर गए बिल्कुल नहीं और मैं ऐसे आदमी को जानना भी नहीं चाहता जो नीराई रह च जाता है ऐसे इंसान को जो रा चलते लोगों पर बार करें लोते से मेरी समझ में यानि कि मेरे हिसाब से अगर बोले ही इस ए डेंजिरस लेइनैक्स जैनि कि यानि यह एक खतरनाक पागल है या आदमी जो है पागल है किसे बोले लाला जहालाल को अब क्या बोलते परमातना ने लाला जाहुलाल की आँखों को उस समय कहीं दीखने के साथ खाने की भी शक्ति दे दी होती तो ये निश्चे है कि अब तक बिलवासी जी को वे अपने आँखों से ही खा चुके होते हैं यहां देखें यह हसी के पैराय में बात करें कि अगर भगवान ने इश्वर ने ल बिलवासी जी को इस समय क्यों वो गया यानि के समझ में यह नहीं आए था कि विलवासी जी सो पूछा तो क्या करना चाहिए मैं इस मामले का ऋक्थ तो आ यहांँ बिलवासी जी जी ज्वाब देतें कि पुलिस में चलके नकी रे पर काट करना चाहिए जिस से ही आपने पॉरण हिसास में बुल्य स्टिशन कहा है पास ही ओओ चलि dimensional को इस बात को काटते 10am के हैं आप आपको आपको चला आपकी जा दो पहले मै को इस लोटी को इस आदमे से खरीद लो क्यों क्यों बेच communism when जी बेचेंगे मैं 50 रुपए तक इसके दांग दे सकता हूँ यानि कि आप वो बोलते हैं कि आप दो मिन रुकें अगर आप इजाज़त दे तो मैं यह लोटा इससे खरीद लूँ और उसके बाद लाला जाहूलाल से कहते हैं क्यों यह लोटा बेचेंगे 50 रुपए तक दे रहे हैं आप इस लोटे को रदी बताते हैं आश्चेर यह मैं तो आपको एक विक्या और सुष्ट आदमी समझता था यानि मैं आपको एक विक्यान जो पुराने चुछ करता है वह और एक पढ़ाली का इंसां समझ रहा था आप इसको रदी लोटा कहते हैं आखिर बात क्य जबाड दिया जनाब है एक इतिहासिग लोटा है पूरा विश्वास है कि यह प्रसदına इतिहासिएं लोटा है यह वह प्रसद अकबरीscenes सोलवी शताबदी की बात है बाश्या होमायू शेशा सूजी से हार कर जब भागा था तो वो सिंध के रेगिस्तान से मारा मारा फिर रहता है यनि कि यहां से भागा तो तो सिंध रेगिस्तान में पहुच गया था तो एक अफसर पर उसे प्यास लगी ठीक है प्यास से उसकी जान निकल रही थी उसी समय एक ब्रामन ने इसी लोते से पानी पिला कर उसकी जान बचाई थी हुमायों के बार अकबर ने उसे ब्रामन का पता लगा कर उससे इस लोते को ले लिया और इसके बदले में इसी प्रकार के दस सोने के लोते उसको धिये प्रदान किये ये लोता स किसी से वजू करा करता था यानि वजू समझते हैं आप लों जम नमाज पढ़ने के लिए वजू करते हैं सन 57 तक यानि कि अथार सो 57 तक जब तक अंग्रेजों का हम्दुस्तान पर कभजा नहीं हुआ पूरी तरह इसके शाही घराने में ही रहने का पता चलता है यानि कि मौڈल रखा है अब क्यते कि अगर आप म्यूजियम जाएगे तो इसका पलास्टर का यह पता नहीं कि पता के पास कैसे आया मुझे नहीं पता है साधन label के पास यह लूटा कहां से आ गया है रो चलिए तो आप आपने पढ़ा किस तरह से बिलवासी जी ने उस अंग्रेज को पूरी तरह से उल्लू बना दिया ठीके चलिए आगब पढ़ते कुछ ना से इसको यहां आपका लिखा है गद्याज को पढ़कर निमलिकत पश्चनों के उत्तर लिखिए तो अपको पढ़ लिया गया है चलिए आप उत्तर देखते हैं पहला लिखा है बिलवासी जी ने अंग्रेज के सामने लाला जाओ लाल को पहचानने से इनकार क्यों कर दिया अनुमान लाला जाओ लाल को पहचान लेते तो अंग्रेज उनको के उपर भी गुस्सा करते हैं और उनसे कभी भी बात खत नहीं होती और लड़ाई जगड़ा बढ़ता चला जाता ठीक है इसलिए उन्होंने पहले बिलवासी जी को पहचानने से इनकार कर दिया और उसके बाद लो लोटा खरीजना नहीं जाते थे लेकिन वह बात को खत्म करके रुपे का इंतिजाम करना चाहते हैं कि अगला कुशन पढ़ते हैं बिलवासी जी ने लोटे के संदब में क्या कहानी सुनाई तो वैसे तो देखें उन्होंने बहुत लंबी चोड़ी कहानी सुनाई ती कि जब हुमाईयू कोई बेशेर्शा सूरी ने हरा दिया था तो यहां से भाग कर गया था उसे प्यास लगी उसके बाद उससे पानी पिलाया गया बाद में लोटा अकबर ने मंगाया तो यह बहुत लंबा आंसर जागा इसको मैंने शौर्ट करके लिखा है तो चले यहां से लिखेंगे बिलवासी जी ने लूटी के संदब में यह कहाने सुनाई कि यह लोटा तो हुमाईयू का है मगर अकबर ने इसे बहुत समाल कर रखा और यह 850 में ही रहा तो दिखें मैंने इसे शौर्ट में कर दिया है क्योंकि हुमाईयू को इसमें पानी प्लाया मगर अकबर ने इसको समाल के रखा तो और लास तक तक पूरी तरह से हिंदुस्तार अंग्रेजू की उकुमत में नहीं चला गया तब तक कि यह महल में ही रहा कर सकते है असानी से चलिए अगला कुशन बढ़ दें आप इस कोशन को पढ़ेंगे यह गतिविदी यह आपकी कि किसी पुरानी वस्तू के बारे में एक ऐसी ही कहानी बनाई है मज़ेदार और उसे लिखी है तो देखिए मैंने पी च्छोटी सी कहानी लिख दिये कहानी क्या लिख दिये बस एक जुमला लिखा है चलिए देख लेते हैं आप कहानी भी बना तो देखिए हमने लिख दि थी हाजर जवाबी के लिए तो है ना इंट्रेस्टिंग बात इसे तना से आप भी कोई अच्छे सी कहानी बना सकते हैं तो लिख लेंगे चले तो आची वक्षिट कहीं करते हैं आची वीडियो में बस इतने हैं अगर आपको मैं वीडियो पसंदा यह तो प्लीस से लाइक को अगर आपने मैं चांगा सब्सक्राइब ने का तो प्लीस मैं चांगा सब्सक्राइब करें थैंक यू फर वाचिंग